दोस्तों, मीठा खाना किसको पसंद नहीं होता? सभी को होता है और हमें भी बहुत पसंद है। तो मेरे घर में अक्सर ये टिन के बॉक्स आते रहते हैं, रसगुल्ले या गुलाब जामुन के। तो हम क्या करते हैं कि स्वीट्स तो हम खा लेते हैं, लेकिन जो चाशनी रहती है उसे फेंक देते हैं। तो मैं तो देखिए शाम का टाइम था, आज थोड़ा फ्री थी तो सोचा चलिए चाशनी का मैं कुछ बनाने जा रही थी तो सोचा चलो आपको भी थोड़ा आइडिया दे देती हूँ। तो देखिए वैसे तो बहुत सारी रेसिपी बनती है चाशनी से, लेकिन मैं जो बना रही हूँ बिल्कुल सिंपल और हेल्दी बना रही हूँ। तो मैं बना रही हूँ मीठी सुहाली, उसे कुछ लोग मीठी पूरी भी बोलते हैं। तो जैसे हम लोग चीनी या गुड़ का यूज़ करते हैं ना आटे में तो उसकी जगह हम चाशनी का यूज़ कर लेंगे। तो हमारी चाशनी का <laughs> देखिए अच्छे से यूज़ हो जाएगा उसमें। तो फ्रेंड्स वीडियो को पूरा देखिएगा तो क्योंकि मैं बताने वाली हूँ आपको कि देखिए हम रसगुल्ले भी खाएँगे इसके और चाशनी का भी यूज़ करेंगे और फिर उसके बाद बॉक्स का भी यूज़ करेंगे। तो वीडियो प्लीज़ पूरा एंड तक देख लीजिएगा और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो देखिए बनाने के लिए मैंने लिया है, आटा ले लिया है गेहूँ का। आप चाहे तो मैदा भी इसमें मिक्स कर सकते हैं, लेकिन मैंने सिर्फ आटा ही लिया है। और इसमें मैं डाल रही हूँ मोयन। तो मोयन के लिए देख लीजिए तेल का यूज़ करती हूँ मैं। तो इसमें हमें थोड़ा ना मोयन जो है चाशनी वाली के लिए, चाशनी की सुहाली में एक्चुअली थोड़ा ज़्यादा गिरता है, क्योंकि अगर कम डालेंगे ना तो फिर कड़क हो जाएगी आपकी जो सुहाली बनेगी। तो इसके लिए देखिए ऐसे मुट्ठी बांध के देख लीजिए, तो मुट्ठी बन जाए ना तो आपका मोयन समझ लीजिए सही है। तो अभी ली है चाशनी और हम आटा इससे गूंद लेंगे अच्छे से। थोड़ी थोड़ी डालते जाएंगे फ्रेंड्स और आटा गूंदते जाएंगे। और आटा अगर थोड़ा मान लीजिए आपको लूज़ लग रहा है तो थोड़ा सा आप उसमें सूखा आटा भी डाल सकते हैं। तो मैं धीरे धीरे करके डालते जाऊंगी और अपना आटे को देखिए गूँथ लूँगी। तो देखिए आटा अपना गूँथ चुका है। अब हम बनाएंगे अपनी पेड़ियाँ छोटी छोटी। तो छोटी छोटी करके पेड़ियाँ बना लेंगे। आप चाहे तो पूरा मतलब कि बड़ा करके और फिर उसको काट लीजिए, या फिर इस तरीके से बना लीजिए जैसे मैं कर रही हूँ। तो देखिए तेल लगाया है हल्का सा और फिर इसको हम बेलेंगे। तो जो सुहाली बनती है वो थोड़ा सा मोटी बनती है फ्रेंड्स। तो ज़्यादा पतली बनाएंगे तो जैसे बोला कि वो फिर चबा चबाने में दिक्कत आएगी, बिल्कुल टाइट हो जाएगी। तो देखिए इस तरीके से बेल लिए एक पूरी के जितना। और अब एक ली है कटोरी जो थोड़े शार्प जिसके एजेज हो, तो कोई भी ग्लास या कटोरी ले लीजिए। और इस तरीके से देखिए मैं करके अपनी सभी को बना लूँगी।
और फिर उसके बाद मैं इसको फ्राई कर लूँगी एक एक करके। तो मैंने तेल भी अपना रख दिया है साइड में, जब तक मेरी ये सब बिल के तैयार होएँगे तो तेल गर्म हो जाएगा तो फटाफट से काम हो जाएगा देखिए। तो ये तो मैंने सब कर ली है और देखिए तेल भी मेरा गर्म हो गया है। तो मैं तीन या चार इसमें डाल दूँगी, जितनी मतलब स्पेस है सिर्फ़ उतना ही एक्स्ट्रा नहीं डालेंगे क्योंकि थोड़ी सी फिर इनको पलटने में जगह भी चाहिए ना। इसलिए तो देखिए मैंने चार मेरी जो कढ़ाई में आ गई है तो मैं ज़्यादा नहीं डाल रही हूँ बस। और ये देखिए जो एक्स्ट्रा आटा निकला था ना तो अब इसको भी उसी तरीके से देखिए थोड़ा सा आटे को इकट्ठा करूँगी ना तो आटा बन जाएगा अच्छे से। और फिर मैं इससे भी उसी तरीके से जैसे अपनी सभी बनाई थी तो वो कर लूँगी। तो देखिए बन के मेरी तैयार है सुहाली। तो चलिए अब चाशनी का तो यूज़ हो गया है, अभी बॉक्स का भी यूज़ कर लेते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए जो बॉक्स के जो किनारे होते हैं ना, वो बहुत शार्प होते हैं तो उससे आपका हाथ भी कट सकता है। तो सबसे पहले देखिए क्या करेंगे तो जो इसके किनारे हैं ना तो मैंने ये देखिए इस तरीके से ये ले लिया है पलास। और इसको मैं आ, मतलब कि पूरा ऊपर की तरफ़ मैंने इसको कर दिया है। तो अब इससे ना आपका हाथ बिल्कुल भी चोट नहीं लगेगी हाथ को। तो देखिए मैं आपको करके भी दिखा रही हूँ तो मेरे हाथ को कुछ नहीं हुआ। और उसके बाद ले लिया है मैंने एक ये अच्छा सा एक प्रिंटेड सा मेरे पास पेपर रखा था। आप कोई भी ले लीजिए फ्लावर्स वगैरह का, जैसे जो गिफ्ट रैपिंग पेपर आते हैं ना वो तो मेरे पास ये रखा था तो मैंने यही यूज़ कर लिया। और इस पर देखिए सेंटा भी बना हुआ है तो अब बच्चे खुश हो जाएँगे, क्रिसमस भी आ रहा है तो अच्छा लगेगा। इसमें आप चॉकलेट वगैरह भर के रख दोगे ना तो बहुत खुश हो जाएँगे देखिए। तो देखिए मैंने जो एक्स्ट्रा था वो थोड़ा कट कर दिया है, बाकी इसको रैप रैप कर दिया। तो बिल्कुल झटपट ये बन के हमारा तैयार हो गया है। नेक्स्ट देखिए मेरे पास एक ये स्टील का बॉक्स था, लेकिन इसमें ना देखिए आप देख रहे हैं थोड़ा जर्म सा लग गया था। तो वैसे तो मैंने इसको पहले डेकोरेट कर रखा था, पर अभी आप इसका देखिए लिड देख सकते हैं, थोड़ा ख़राब हो गया ना तो सोचा कि चलो इसको मैं दोबारा से कर लेती हूँ। तो जो इसका पहले जो बॉक्स के ऊपर था तो वो तो मैंने कलर हटा दिया था, क्योंकि उस पर एक्रेलिक कलर ही मैंने पहले किया हुआ था। और अब मैं इस पर यूज़ कर रही हूँ ऑयल पेंट का। तो मेरे पास देखिए ब्राउन कलर का रखा था तो मैं इसी का यूज़ कर रही हूँ। आप अपनी चॉइस से कोई भी ले सकते हो। ऑयल पेंट करने से क्या वो बहुत मीन्स की लॉन्ग टाइम तक चलता है जैसे कि। तो ऑयल पेंट मैं इसके कर लूँगी और फिर मैंने इसकी लिड पे भी कर लिया है। और पहले जो मैंने इसका कॉम्बिनेशन बनाया था वो वाइट और गोल्डन कलर का था तो वो भी बहुत अच्छा लगता था। लेकिन फिर क्या देख देख के भी थोड़ा बोर हो जाते हैं ना तो फिर मैं चेंज कर लेती हूँ देखिए। तो अभी मैं इसको ऑयल पेंट देखिए और सूखने में टाइम लेगा ना थोड़ा तो देखिए मैं इसको कर दिया बिल्कुल अच्छे से और इसको सूखने में देखिए टाइम लग जाएगा फ्रेंड्स। तो और ये दो और रसगुल्ले के ही डब्बे थे तो इन दोनों को भी मैंने पेंट कर लिया तो ये मेरे सूख गए हैं। और हाथों में प्लीज़ ग्लव्स आप डाल लीजिए, वरना हाथों की हालत बहुत ख़राब हो जाएगी।
तो देखिए ये जो बॉक्स थे ना, ये इन पे मैं लेस लगा रही हूँ सिंपल, इस पर कुछ नहीं डेकोरेट बाकी मैं कर रही हूँ इस पर मीन्स की पेंट से। तो मेरे पास दो तीन जो भी लेस थी मैं लगा के देख रही थी कौन सी अच्छी लगेगी। तो फिर मुझे लास्ट में ये अच्छी लगी, इस पर थोड़े डिज़ाइन था ट्रायंगल शेप जैसा तो मैं इसको पेस्ट कर दूँगी। तो मैं फेवी बॉन्ड ले रही हूँ ग्लूगन से भी हो जाएगी अच्छे से। तो फेवी बॉन्ड से मैं इसको स्टिक कर दूँगी और एक्स्ट्रा जो है अपने उसको कट कर देंगे। तो बिल्कुल सिंपल डिज़ाइन देखिए मैंने रखा है, कोई भी कर सकता है। जब देखिए होता क्या है कई बार जैसे कि पेंटिंग हम लोगों को मतलब नहीं आती तो हम सोचते हैं हाँ यार हमारे तो बस का कुछ नहीं है <laughs> इस टाइप से। लेकिन देखिए तो फिर मैंने कुछ नहीं किया, उसमें कलर किया है और सीधा लेस लगा दिया है। और ये जो हमारा अब ये बॉक्स सूख गया तो मैं इसको भी थोड़ा कर लेती हूँ। तो इस पर देखिए मैंने क्या किया है पहले से आप चाहे तो सीधा आपकी पेंटिंग अच्छी है तो फ्री हैंड भी आप बना सकते हैं, लेकिन मैंने पहले थोड़ा इसमें जैसे कि निशान लगा लिए थे, ट्रायंगल्स बना लिए थे और उसके बाद फिर कलर फिल कर दिया है। तो चलिए अभी मैं आपको कुछ और मेरे बॉक्स दिखा रही हूँ टिन के ही सभी, तो आपको थोड़ा आइडिया आ जाए। देखिए तो ये तो जो दिख रहे हैं ना जिस पे बर्ड्स बने हैं, ये मैंने है ना प्लांटर बनाए थे एक्चुअली, लेकिन फिर ये मुझे इतने अच्छे लगे कि मैंने है ना इनमें प्लांट्स नहीं लगाए और मैं इनमें मतलब सामान ही रख लेती हूँ। और ये देखिए ये भी मैंने वॉल पुट्टी से बनाया था, ये भी मुझे बहुत अच्छा लगता है। ये जो आउल वाला प्लांटर भी मैंने वॉल पुट्टी से बनाया है। मैंने बनाए तो सब प्लांटर ही थे <laughs> लेकिन मुझे इतने अच्छे लग रहे हैं ये, क्योंकि प्लांटर्स के लिए आप या तो फिर ऐसा कर सकते हैं आप मतलब कि दूसरा कोई प्लांट्स रख के और इसके अंदर रख सकते हैं, सीधा इसी के अंदर मतलब होल करके मैंने नहीं लगाए तो ये रखे हैं। तो मैं इनमें मतलब कि एज अ ऑर्गेनाइज़र मैं इनको यूज़ कर रही हूँ फ्रेंड्स। और ये देखिए ये इसमें मैंने एलोवेरा लगा रखा है और ये जैसे ये भी मैंने वॉल पुट्टी से इसमें डिज़ाइन किया हुआ है और इसमें गो ग्रीन अच्छी सी एक कोट लिखी हुई है। तो ये मैं सब आपको थोड़ा आइडिया दे रही हूँ देखिए। तो देखिए आपको कौन सा अच्छा लगा मुझे बताइएगा प्लीज़। और ये जो बॉक्स है मेरा, इसमें मैं अपनी जो पूजा की बत्तियाँ होती है ना घी में जैसे डुबो के रख देती हूँ, तो वो मैं इसमें रखती हूँ। तो फ्रेंड्स मैं मिलूँगी आपसे एक और वीडियो में, तब तक।